हेलो ट्रेडर्स, पिछला वीक हम लोगों के लिए बहुत ही शानदार बीता था। मार्केट के अंदर हम लोग को भले ही ब्रूटल सेलिंग देखने के लिए मिला, पिछले वीक में मार्केट एक दिन बंद भी था, लेकिन फिर भी पिछले वीक में हम लोगों ने ओवरऑल 24 टारगेट्स को अचीव किया था और सिर्फ तीन intraday स्टॉक के अंदर हम लोग का स्टॉप लॉस हिट हुआ था। अगर हम लोग डे बाय डे बात करें तो मंडे के दिन हमारे नौ टारगेट्स अचीव हुए थे with zero stop losses. Tuesday के दिन मार्केट बंद था, लेकिन वेडनेसडे के दिन हम लोगों ने सात टारगेट्स अचीव किया, सिर्फ एक intraday स्टॉक में हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ। इसके साथ साथ थर्सडे के दिन हम लोगों ने छह टारगेट्स को अचीव किया और दो intraday स्टॉक के अंदर हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ। और अगर बात करें वीक के लास्ट दिन यानी कि FRIDAY का, तो FRIDAY के दिन ट्रेडर्स ज्यादातर intraday stocks के अंदर हम लोग को ट्रेड लेने का मौका नहीं मिला, लेकिन फिर भी हम लोग को दो intraday स्टॉक के अंदर एंट्री लेने का मौका मिला और दोनों स्टॉक अपने टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किए। सबसे पहला था सोनाटा सॉफ्टवेयर, और इस स्टॉक के अंदर जितने भी लोगों ने अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स ब्रेकआउट आने के बाद हम लोग को लगभग चार परसेंट का intraday मोमेंटम कैच करने का मौका मिला था। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आईडीएफसी में भी हम लोग को एक बेहतरीन ट्रेड लेने का मौका मिला था। मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर ये 118.6 के ऊपर में निकलता है तो एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। सिमिलर काइंड ऑफ एक्शन यहाँ पर देखने के लिए भी मिला। इसके साथ साथ हम लोग को एंट्री टीसीएस के अंदर भी देखने के लिए मिला था, लेकिन टीसीएस के अंदर ट्रेडर्स ना तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ ना ही हमारा टारगेट अचीव हुआ। हालांकि जितने भी लोगों ने इसके अंदर ट्रेड इनिशिएट किया था आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने इसके अंदर प्रॉफिट जनरेट किया था या फिर ब्रेक इवन पर अपने ट्रेड को एग्जिट किया। तो कल के लिए ट्रेडर्स intraday स्टॉक की एनालिसिस शुरू करने से पहले मैं जरूर चाहूंगा कि आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ओवरऑल पिछला वीक आप लोगों के लिए कैसा रहा था। और साथ ही में अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके साथ साथ अगर आप लोग चाहे तो मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों के साथ intraday अपडेट्स साथ ही मैं intraday analysis शेयर करता हूँ, तो इसका लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग कल के लिए अपने intraday stocks को डिस्कस कर लेते हैं। तो कल के लिए मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक रहेगा सिटी यूनियन बैंक यानी कि कब। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार कप और हैंडल पैटर्न हम लोग को क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के अंदर FRIDAY के दिन एक बहुत ही शानदार मोमेंटम इसके अंदर जनरेट होता हुआ नजर आया था। तो अगर ये सेम मोमेंटम कल भी कंटिन्यू रखता है और अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता है तो इसके अंदर हम लोग एक बेहतरीन intraday मोमेंटम को कैच आउट कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा एबीएफआरएल यानी कि आदित्य बिरला फैशन। इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए क्रूशियल रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही बेहतरीन inverse head and shoulder pattern भी बनते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, इसके ऊपर हम लोग को फाइव मिनट टाइम फ्रेम में क्लोजिंग देखने के लिए मिलता है, तो एक अच्छा intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा जील। जील के अंदर भी traders similar kind of pattern बनते हुए नजर आ रहा है, यानी कि कप और हैंडल पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हो चुका है।
बात करें FRIDAY का तो FRIDAY के दिन देख सकते हैं हम लोग की एक बहुत ही हायर वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर एक बेहतरीन राइज हम लोग को देखने के लिए मिला था और उसके बाद लास्ट के इंट्राडे सेशन में बहुत ही अच्छी तरह से ये खुद को कंसोलिडेट भी कर चुका है। तो ऐसे में अगर कल ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो इसके अंदर भी हम लोग को एक बेहतरीन इंट्राडे मूव कैप्चर करने का मौका मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा आईटीसी। आईटीसी के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को एक बहुत ही बेहतरीन यहाँ पर ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट होते हुए दिख रहा है। इसके साथ साथ आईटीसी खुद को बहुत ही अच्छी तरह से इस पैटर्न में कंसोलिडेट भी कर चुका है। तो ऐसे में कल मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि हम लोग को इसके अंदर आइदर ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दोनों देखने के लिए मिल सकता है। अगर कल ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग बाई साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट करेंगे, लेकिन अगर ये नीचे में आकर के अपने इस सपोर्ट को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसीलिए आईटीसी के अंदर दोनों साइड का लेवल्स मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा ल्यूपिन। ल्यूपिन के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि हमारी एनालिसिस वन आवर के टाइम फ्रेम में है और वन आवर के टाइम फ्रेम में ये बहुत ही अच्छी तरह से खुद को इस चैनल पैटर्न में कंसोलिडेट करते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस चैनल पैटर्न का ब्रेकडाउन हम लोग को देता है तो फिर हम लोग को इसके अंदर भी एक अच्छा इंट्राडे फॉल कैप्चर करने के लिए मिल सकता है, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा है और बार बार इसी ट्रेंड लाइन से यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा मोमेंटम भी जनरेट होते हुए दिख रहा है। तो इसीलिए ल्यूपिन को भी आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा, इसका भी लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा HCL Tech। HCL Tech के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि हमारी जो एनालिसिस है वो आवरली टाइम फ्रेम में है और आवरली टाइम फ्रेम में यहाँ पर एक बहुत ही बेहतरीन हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होते हुए दिख रहा है। साथ ही में ट्रेडर्स बात करें FRIDAY का तो FRIDAY के दिन हम लोग देख सकते हैं कि लगातार एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर जनरेट होते हुए दिख रहा है। तो अगर यही मोमेंटम कल भी कंटिन्यू रहता है इसके अंदर और ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो इसके अंदर भी एक अच्छा इंट्राडे मूव हम लोग कैप्चर कर सकते हैं। और कल के लिए ट्रेडर्स हम लोग एक बार फिर से महिंद्रा एंड महिंद्रा को अपने रडार पर रखने वाले हैं, क्योंकि FRIDAY के दिन मॉर्निंग सेशन में इसके अंदर डेफिनेटली हम लोग को एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिला था बाइंग साइड में, लेकिन हम लोग देख सकते हैं कि फिर से ये अपने इस सपोर्ट जोन के आसपास में ही आकर के क्लोजिंग दिया है। स्टॉक के अंदर ऑलरेडी हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा फॉल हम लोग को थर्सडे के दिन देखने के लिए मिला था, यानी कि थोड़ा सा ये जो स्टॉक है वो वीक नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस क्रूशियल सपोर्ट को ब्रेक करता है, जो बहुत बार इसके लिए एज ए सपोर्ट की तरह एक्ट कर चुका है, तो उस केस में एम एंड एम के अंदर भी हम लोग एक अच्छा इंट्राडे फॉल कैप्चर कर सकते हैं, क्योंकि फिफ्टीन हंड्रेड का जो लेवल है वो इसके लिए टेक्निकली तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल है ही, साथ ही में साइकोलॉजिकली भी एक स्ट्रॉन्ग लेवल की तरह एक्ट करने वाला है। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा TVS Motors. TVS Motors traders हम सभी लोगों को पता है कि अपने ऑल टाइम हाई के आसपास में अभी ट्रेड कर रहा है, लेकिन यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ऑल टाइम हाई के आसपास में भी एक बेहतरीन पैटर्न इसके अंदर क्रिएट होते हुए दिख रहा है। सबसे पहला तो ये खुद को इस रेक्टेंगुलर जोन में कंसोलिडेट कर रहा है। वेडनेसडे के दिन हम लोग को इसका ब्रेकडाउन भी देखने का मौका मिला था, जिसे हम लोगों ने ट्रेड भी किया था, लेकिन उसके बाद इसके अंदर एक बहुत ही शानदार रैली हम लोग को कंटिन्यू होते हुए नजर आया है और हम लोग देख सकते हैं कि फिर से ये खुद को इसी रेक्टेंगल पैटर्न में बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर रहा है।
इसके साथ साथ ट्रेडर्स हम लोग ये भी देख सकते हैं कि शॉर्टर टाइम फ्रेम में ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए क्रूशियल रेजिस्टेंस का रोल प्ले कर सकता है। अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो फिर इसके ऑल टाइम हाई को अपना टारगेट मानते हुए हम लोग टीवीएस मोटर के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर कल इस स्टॉक के अंदर हम लोग को डाउनवर्ड मोमेंटम देखने के लिए मिलता है और ये नीचे में आकर के अपनी सपोर्ट को एक बार फिर से ब्रेक करता है तो फिर सेलिंग साइड में भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकता है। तो इसीलिए दोनों साइड का लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए मेंशन कर दिया है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास में चल रहा है, अच्छे वॉल्यूम पर बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिल रहा है, इसीलिए बाइंग साइड में आप लोग देख सकते हैं कि हमारा टारगेट थोड़ा सा बड़ा है, क्योंकि सेल साइड में यहाँ पर अगर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो फिर थोड़ा सा रिस्क डेफिनेटली इन्वॉल्व रहेगा, इसीलिए हम लोग शॉर्टर टारगेट के लिए जाएंगे। तो वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ने से पहले आप लोग जरूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी एनालिसिस कैसी लग रही है। I hope अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिया होगा। और साथ ही में एक और सवाल मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि मैं पिछले एक महीने से आप लोगों के साथ लगभग 10 intraday स्टॉक का एनालिसिस डेली बेसिस पर शेयर कर रहा हूं, तो क्या इससे आप लोगों को बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है? अगर मैक्सिमम लोगों को प्रॉब्लम आ रही है तो फिर से मैं आप लोगों के साथ पहले की तरह 5 या 6 intraday स्टॉक का ही एनालिसिस शेयर करूंगा। तो आप लोग अपना सजेशन नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा, क्योंकि ट्रेडर्स 5 या 6 intraday स्टॉक का एनालिसिस करना मेरे लिए भी थोड़ा सा आसान रहता है। मैं आप ही लोगों के लिए इतने ज्यादा intraday स्टॉक का एनालिसिस शेयर करता हूं क्योंकि हर कोई अलग अलग प्राइस रेंज में ट्रेड करना पसंद करता है। तो पहले मैं आप लोगों के साथ लोअर प्राइस रेंज के intraday स्टॉक का एनालिसिस नहीं शेयर करता था, लेकिन अब मैं वो भी करता हूं क्योंकि मैक्सिमम बिगनर लोग लोअर प्राइस रेंज के intraday स्टॉक में ट्रेड करना पसंद करते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप में से मैक्सिमम लोगों को प्रॉब्लम आ रही होगी इतने सारे intraday स्टॉक को रडार पर रखने में, तो डेफिनेटली मैं अपने स्टॉक्स के नंबर को कम करने का ट्राई करूंगा। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा एसीसी। एसीसी के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो एसीसी के लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। पहले यही जोन एसीसी के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही बेहतरीन कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आया था। फिर इस जोन के ब्रेकआउट आने के बाद हम लोग देख सकते हैं कि एसीसी के अंदर एक शानदार मोमेंटम भी क्रिएट हुआ। फिर हम लोग देख सकते हैं कि यही सेम जोन इसके लिए एज ए सपोर्ट की तरह एक्ट करने लगा और लगातार एसीसी आकर के अपने इसी जोन पर सपोर्ट लेते हुए भी दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर एसीसी अपनी सपोर्ट जोन का ब्रेकडाउन दे देता है और इसके नीचे हम लोग को क्लोजिंग देखने के लिए मिलता है तो डेफिनेटली एक अच्छा intraday फॉल हम लोग को एसीसी के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और कल के लिए मेरा आखिरी intraday स्टॉक रहेगा L N T। L N T के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न यहाँ पर क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। अगर हम लोग डेली बेसिस पर एल एन टी को एनालाइज करेंगे तो देख सकते हैं कि एल एन टी के अंदर पिछले 9-10 ट्रेडिंग सेशन से हम लोग को लगातार फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। लेकिन FRIDAY के दिन यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि डेली टाइम फ्रेम में एक ग्रीन कैंडल भी बना हुआ है। और अगर हम लोग 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एल एन टी को एनालाइज करते हैं तो यहाँ पर क्लियरली हम लोग देख सकते हैं कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एक रिवर्सल पैटर्न यानी कि कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट हो चुका है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो एक अच्छा intraday मूव हम लोग एल एन टी के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स आप लोग इन सारे intraday stocks को अपने रडार पर रख सकते हैं। नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप लोगों को 10 intraday स्टॉक से कोई प्रॉब्लम है या फिर नहीं है। इसी के साथ ट्रेडर्स हम लोग आज की अपनी इस वीडियो को खत्म करते हैं। धन्यवाद।